हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है madhavi's kitchen में। आज मैं बनाने वाली हूँ Domino's style zingy parcels या paneer parcels. ये बहुत ही आसान है बनाने में और इनको हम बिना यीस्ट के बनाएंगे तो बहुत ही ईजिली कम सामान में हम इसे बना सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो बिना देरी किए आइए झटपट स्टार्ट करते हैं बनाना। तो zingy Parcels बनाने के लिए सबसे पहले हम डो तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने 2 कप मैदा ले लिया है एक बड़े बोल में। आप चाहें तो आधा मैदा आधा आटा का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर, 1 टीस्पून इसमें हम डाल देंगे ग्रेट किया हुआ गार्लिक, 1 टीस्पून डाल देंगे ओरेगानो, आधा टीस्पून डाल देंगे इसमें रेड चिली फ्लेक्स, 1 टीस्पून नमक और 2 टीस्पून इसमें हम डाल देंगे कुकिंग ऑयल या रिफाइंड ऑयल, जो भी आप यूज़ करते हो। और अब इसको हम डो बनाने के लिए यूज़ करेंगे दही। तो यहाँ पे मैं 1 कप दही का यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने गाढ़ी वाली दही ली है। अगर आपकी दही थोड़ी पतली है तो आप थोड़ा कम दही इसमें डालें, नहीं तो जो डो है वो ज़्यादा गीला हो जाएगा। तो ये देखिए, स्पून की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को। इस डो में हम यीस्ट का यूज़ नहीं करेंगे। ये देखिए, अब डो को हम हाथों से अच्छे से मसल लेंगे। इस तरीके से एकदम चिकना स्मूथ सा डो बना लेंगे। आप देख सकते हैं डो इस समय थोड़ा स्टिकी है क्योंकि हमने इसमें दही और बेकिंग पाउडर डाला है, तो इससे डो का टेक्सचर एकदम जालीदार हो जाएगा। और अब हम इसके ऊपर डालेंगे 1 टीस्पून ऑयल और अच्छे से ऑयल को चारों तरफ डो के फैला देंगे। ये देखिए इस तरीके से। और अब डो को हम रेस्ट करने देंगे करीब 15 मिनट के लिए। तो इसको हम ढककर रख देते हैं साइड में 15 मिनट के लिए। और इतनी देर में हम तैयार कर लेंगे इसकी फिलिंग। तो यहाँ पे एक पैन में मैंने 2 टेबलस्पून ऑयल डाल लिया है। ऑयल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। जब ऑयल गर्म हो जाए हल्का सा, तो इसमें हम ऐड करेंगे 1 टीस्पून ग्रेट किया हुआ लहसुन या गार्लिक। और अब गार्लिक को ऑयल में थोड़ी देर के लिए भूनेंगे। फ्लेम हम लो रखेंगे ताकि हमारा ये जो गार्लिक है ये जल ना जाए। तो बस हल्का सा ब्राउन होने तक इसको भूनेंगे। और अब इसमें हम ऐड कर देंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। इसको भी लो फ्लेम पर थोड़ा सा भून लेंगे ताकि हमारे जो प्याज हैं हल्के से ट्रांसपेरेंट से हो जाए। और जैसे ही हमारे प्याज हल्के से ट्रांसपेरेंट होंगे, हम इसमें ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ कैप्सिकम। 1/4 कप इसमें हम डाल देंगे स्वीट कॉर्न। ये फ्रोज़न स्वीट कॉर्न है। स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक डाल देंगे, 1 टीस्पून रेड चिली फ्लेक्स डाल देंगे और 1 टीस्पून इसमें हम डाल देंगे ओरेगानो। और अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब 1-2 मिनट के लिए इसको हम लो फ्लेम पर भून लेंगे, बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून टोमेटो सॉस।
और 1 टेबलस्पून इसमें डाल देंगे वेज मेयोनेज़। और अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये जो फिलिंग है बहुत ही जल्दी तैयार हो जाती है, 5 से 10 मिनट में ये हमारी फिलिंग तैयार हो जाती है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे 1 कप क्यूब्स में कटा हुआ पनीर। पनीर को मैंने छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको 1 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे ताकि पनीर अच्छे से मिक्स हो जाए सारी चीज़ों के साथ और थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाए। तो बस आसान सी झटपट सी पनीर की फिलिंग हमारी तैयार हो गई है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको साइड में रख देंगे, थोड़ा ठंडा होने देंगे। और इधर zingy Parcels के लिए जो हमने डो तैयार कर कर रखा था वो भी रेडी हो गया है, सेट हो गया है। तो इसको थोड़ा सा मसल कर चिकना कर लेंगे और अब इस डो को हम डिवाइड करेंगे पोर्शंस में। तो इतने डो से हमारे 10 zingy Parcels बन जाते हैं। तो डो को हम 10 पोर्शंस में डिवाइड कर लेंगे। ज़रूरत पड़े तो हल्का सा इस पर मैदा डस्ट कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से डो को इक्वल इक्वल 10 पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है और डो को इस तरीके से राउंड शेप दे देंगे और इसको रखते जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे 10 राउंड बॉल्स मैंने बना लिए हैं डो से। और अब आइए हम zingy Parcels को स्टफ़ करते हैं। तो एक एक पोर्शंस लेते जाएंगे और इस पर थोड़ा सा मैदा डस्ट कर देंगे और इसको हम रोल कर लेंगे। जैसे हम चपाती बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही रोल करना है, लेकिन थोड़ा सा इसे मोटा रखेंगे। तो ये देखिए एक छोटी सी चपाती मैंने बना ली है और इसके किनारों को भी अच्छे से रोल कर लेंगे। आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस। अब साइड से इस तरीके से फोल्ड करते हुए इसे ट्रायंगल का शेप दे देंगे, ये देखिए। और अब इसके अंदर हम भरेंगे फिलिंग। तो सबसे पहले इसमें हम डालेंगे 1 टीस्पून के लगभग मोज़रेला चीज़ और इसके ऊपर अब हम डालेंगे पनीर की फिलिंग जो हमने तैयार की थी। करीब 1 टेबलस्पून पनीर की फिलिंग इसमें हम डालेंगे और अब इसके ऊपर थोड़ा सा और मोज़रेला चीज़ डाल देंगे और इस तरीके से तीनों कॉर्नर्स को पकड़कर एक के ऊपर एक स्टिक कर देंगे, ये देखिए इस तरीके से। और स्टिक करने के लिए हल्का सा इसके ऊपर हम पानी लगा लेंगे ताकि तीनों कॉर्नर्स अच्छे से स्टिक हो जाएं एक दूसरे के साथ। और बहुत ही अच्छा सा zingy Parcel हमारा बनकर तैयार हो गया है। एक और zingy Parcel को मैं फिल करके आपको दिखा देती हूँ। पहले इस तरीके से एक छोटी चपाती बनाएंगे और अब तीन साइड से इसको फोल्ड करके इसको ट्रायंगल का शेप दे देंगे। अब इसमें डालेंगे मोज़रेला चीज़, उसके ऊपर पनीर की फिलिंग और उसके ऊपर फिर से थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ और अब पानी लगाकर तीनों कॉर्नर्स को अच्छे से स्टिक करेंगे एक दूसरे के ऊपर। तो इसी तरीके से सारे पार्सल बनाकर तैयार करेंगे और इसको अब हम बेक करेंगे। तो यहाँ पे बेक करने के लिए मैंने इस तरह का बेकिंग ट्रे लिया है, 9 इंच इसका डायमीटर है। इसको हम लाइन कर देंगे इको बेक से।
तो इकोबेक प्री कट सर्कल मैंने यहाँ पे लिया है, इससे इसको लाइन कर देंगे। अगर आपके पास इकोबेक ना हो तो आप कोई भी बटर पेपर ले सकते हैं। अब हम इस तरीके से zingy Parcels को ट्रे में रख देंगे और जो बाकी के पार्सल हैं उसे हम नेक्स्ट बैच में बेक करेंगे। पार्सल्स के ऊपर हल्का सा बटर इस तरीके से स्प्रेड कर लेंगे। इससे zingy Parcels का कलर भी अच्छा आता है और साथ में जब हम इसके ऊपर इस तरीके से ओरेगेनो डालेंगे तो अच्छे से वो स्टिक हो जाएगा इसके ऊपर। अब सारे पार्सल्स के ऊपर हम ओरेगेनो इस तरीके से छिड़क देंगे। इससे देखने में भी सुंदर लगेगा और टेस्ट में भी बढ़िया लगेगा। और थोड़ा सा डाल देते हैं इसके ऊपर रेड चिली फ्लेक्स। तो बस ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया लग रहा है ये देखने में। तो ये देखिए दोस्तों हमारे zingy Parcels तैयार है बेक करने के लिए। यहाँ पे मैंने ओवन को प्री हीट कर लिया है 200 डिग्री के ऊपर। तो जब ओवन प्री हीट हो जाए तो zingy Parcels को हम रख देंगे ओवन में। मैंने यहाँ पे इसको हाई रैक पे रखा है बेक होने के लिए। और अब 200 डिग्री पर हम इसको बेक करेंगे 15 मिनट के लिए और 15 मिनट में हमारे zingy Parcels बेक होकर तैयार हो जाएंगे। आप चाहें तो zingy Parcels को पैन या कढ़ाई में भी बेक कर सकते हैं। तो पैन या कढ़ाई में बेक करने के लिए आपको 20 मिनट इसको लो मीडियम फ्लेम पर बेक करना होगा। तो ये देखिए 15 मिनट हो चुके हैं। आपको मैं दिखाती हूँ हमारे zingy Parcels कैसे बने हैं। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया जिंगी पार्सल हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो इसको ओवन से निकाल लेंगे। अभी ये पार्सल्स बहुत ज़्यादा गर्म है। 5 मिनट रुकने के बाद आइए इसको ट्राई करके देखते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया जिंगी पार्सल हमारा बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही अच्छा सा कलर आया है और आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट और यमी जिंगी पार्सल हमारा बना है। तो आइए इसको सर्व कर लेते हैं टोमेटो सॉस के साथ। ये देखिए दोस्तों बहुत ही यमी Domino's style zingy parcel हमारा बनकर तैयार है। बहुत ही ज़्यादा यमी जिंगी पार्सल हमारा बना है और ख़ासकर बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा रेसिपी और अपने फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। बहुत ही टेस्टी और यमी ये जिंगी पार्सल बनता है। आप इसको बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में भी पैक करके दे सकते हैं। अगर मेरे वीडियोस आपको पसंद आते हों तो वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करें और ऐसे ही रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसी ही एक आसान सी रेसिपी के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।